नमश्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत शुखते दोसों आपको बता दे कि 18 देशमर की शुभ एक गारा बजे शे जिया दोसों या शुमे शे आपके जुनकाल में भगवान शुनदेप के शुबाद शी बड़े चुमतकार होने वाले हैं जे दोसों आपको बतादे कि याशमर में शनिवार के दिन रहने से बगवान शुनदेप की किरपाद तो आपके जुनकल पर रहेगी पर दोसों आपको बता दें कि इनके शाह साथ याशमर की भी बहुत दूरलब शियोग बन रहे हैं जिनके कारण कई परकार की धनयोग और राजयों का रिर्मान होने वाले हैं और इन शबी के बदोलत आपकी ज़ोन में आपको वो शबी खुश्या जिन के लिए पिछले शमिशी ललाईत हो रहे थे ज्यादोसों आपको बता दें कि आपके वे शबी शपने अश्मी सचोंगे भगवान शर्देब के शिरबाशी जिन के लिए आप पिछले शमी से महनत कर रहे थे जिया दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्रीदेब के चिर्बाची अश्मे आपके करमों का फल मिलने वाले हैं और आपके करमों में जो भी आपके लिए भागश्य लिस्तित्या हैं दोस्तों ये श्रभी अश्मे आपको दिखने वाले हैं आपको बता दें कि भगवान श्रीदेव हमेशा अपने भक्तों की जिवनकाल में कुछ यह सही बड़े शमतकार करते हैं जिनसे उनका मन और दिल दोनों ही पर्षन हो जाते हैं और यह श्मय भी आपकी जिवनकाल में यह शबी घटनाय होने वाली है और शाथी साथ दोस्तों आपको बता दें कि आने वाले श्मय कोई भी गलती ना करें ताकि श्रीदेव रूष्ट हो जाए जया दोस्तों तो आज का यह वीडियो आपकी जिवनकाल के लिए आने वाले भाश के लिए बहुत ही महत पूर रहने वाली है इसलिए आप शुरू श्रीकर अंतर तक जरू प्रश्चत में क्या क्या आपको लाब मिलेंगे तो दोस्तों अंतर देखेगा उश्रे पहले दोस्तों जो वाक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बोक्स में शच्चे मन से जय शन्यदेव लिखेगा गुरुजी का भगवान शन्यदेव का शीधा शिरभाद प्राप तो दोस्तों जरूर लिखेगा और अगर आप चैनल को भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथे बेल आइकन को प्रेश करके और पर श्लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहरम करते हैं दोस्तों कुछ समय से जिनकारियों के लिए आप प्रयास कर रहे थे दोस्तों यश्मी उनकारियों के पूर्ण होने की उचित समय आ गया है दोस्तों आपको अपनी मेहनत का उचित परिणाम भी आशिल होंगे परंतु इसके लिए कर्म परधान होना जरूरी है दोस्तों आपको यश्मी अपने उर्जा का भरपूर इस्तिमाल करना चाहिए इसके परंतु दोस्तों आप सुभी कारिव को सुभलता पुर्वग करने में सक्चम रहेंगों और अच्छी समलताओं को अच्छी काम यश्मी हासिल करणा ले इसके पर जोस्तों अपनी मेहत्पूर चीजों का आपको विश्यार धियान रखना चाहिए तो दोस्तों ने खोने या पर चोरी होने की अशनका लग रही है आपको बता दें कि भावनों में आकर कोई भी महत्पुन निदले ना ले कोई भी पेमेंट भी रुकने से आपके मन में कुछ परिशानी आशकती है तो दोस्तों इनसे आपको एशमे सावधा रहने की आवे शकता होगी और इसके प्रांद उसे एशमे आपको किसी के भी दोवरा श्रयोग नौमील पाने के विज़शे उदात दिन्ता का शामना भी करना पर सकता है आपको बदा दें कि फिर भी आप खुद के उपर विश्वास बनाई रख कर हाथ में निर्वर बनना आपको एशमे सिखना होगा ये आपके लिए शमे बैत रहेंगे और इसके प्रांद उसे एशमे आपके लिज़शन होगी आपको बदा दें कि दोस्तों आपने अपने कारे करने की प्रणाली में जो परिवर्तन किया है वो आपके लिए शमे लागदाग रहेंगे और इस दितर शमे भारी गतित्यों में भी आपका वहित्त होगा जोजना बद तरीके से अपने कारे को शम्पन कर सकते हैं अवशी मनमताबित आपकी कारियों में आपको शफलता की प्राप्ति होगी और इसको प्रान दोस्येश में पुराने कुछ नकार्थमक बातें उठने से निकर शम्पन्दियों के साथ बाद विवाद भी होग सकता है उचे दोयस्ताव बनाए रखने के लिए आपको शांती और धहर रखना समस्याओं को सुलदाएगा समस्याओं का हल होगा और इसको प्रान दोस्येश में आपको बतातें कि घर में जो सुधार शम्दी उजनाई बन रही थी दोस्तों अभी उनके पर पुनुल विचार आपको अवश्च करना चाहिए क्यों थोड़ा से अभी लप्रवाई आपके लिए नुक्षान का कारण बरश रखता है तो दोस्तों इन पर आपको यश्मी ध्यान देने की अवश्चता होंगी और इसको प्राण दोस्तों यश्मी आपके लिए श्मोंगे आपको बता दे कि घर में हो रहे भी बातों की जानकारे बाहर की वेक्तियों को देने से प्रेज रखे दोस्तों आपकी वेक्तिकत जिवन के बारे में जर्रत से अधिक बात मित्रों के साथ माटने की वज़ाशी आपके बारे में उनकी राय यश्मी में गलत बन रही है। इसलिए दोस्तों व्यक्ति को प्रक्त कर अपनी बातों को बताने की यश्मी आपको आवे सकता होगी। और इसके उप्रान दोस्ते यश्मे, आपके लिए जो से महुंगे आपको बता दें कि दोस्तों यश्मे कारियों के दिखता आपके उपर रहेगी और उन्हें एक गटित होकर पूरा करने में का आपको यश्मे प्रयाश करना चाहिए। कारियों पर अधिक सोच बिजार करने के बजाए आपको शमय को व्यर्थना करके उन्हें पर तुरंद निले लेना चाहिए। में बड़ा फायदा आपको मिल सकता है। वैपार में अश्मे बहुत बड़ा मुनाफा अश्मे आपको मिलने वाली है। साथित बता दें कि युवाओं को अपने छेतर में असानी से यसकी प्राप्ती भी होने वाली है। और इसके प्राप्त दूसरे यसमे आपको बता दें कि संतान की सिक्चा और फिर केरिया से जमनित चल रहे कि समस्या का शमधान में मिलने से सुकून वापिर रहात मिलेगा। और आपको ने व्यक्तिकत कारियों में ध्यान खेंद्रित बीच से कर पाएंगे। घर में धार में कारे भी शंपन होने हैं तू योजना भी बनेंगी। शमाज वे संता में भी आपका शयोग यात्माग योगदान रहेगा। और इसको साथी दोस्तों आपको बदा दें कि यश में जो हुआ है कि इस दियां ज्यादा बन रही है अनावश्य खर्चे पर आपको यश में नियंतर रखना चाहिए। कभी कभी आपकी जल्दवाजी वा फिर टोकाटो की घर के महाल को अस्तिवस्त रख सकती है। तो दोस्तों इन पर ध्यान दें अपने इस स्वभाव को बदलने की यश में आपको आवश्यता हो सकती है। और इसको प्राहन दोस्तों यश में और आपकी केरियर को लेकर बात के रथात आपके वावशाय की। तो दोस्तों यश में वर्तमान शमी में कारशी तुमें जो कार चल रहे है। दोस्तों 24 रूप से ठीक समय पर संपन हो जाएंगे। सिर्फ अत्यदिक मेहनत करने की जर्द होंगी। मीडिया तथा कंप्यूटर छेत से जुड़े वावशाय में लावदाय की सुदियां बन रही है। इनमें आपको अच्छी काम्याभी भी हासिल होंगी। नोकरी में टार्गेट पूरा होने से बोश और अपिर अधिकारी भी आपसे पर्शन रहेंगी। और आपको कोई अच्छी पतपराप्ति की समभावना भी हो रही है। और इसको प्राण दोस्ते हैं शुमे। आपके केरिण के लिए जो समोंगे आपके वईशाय के लिए आपको बता दे कि दूस्तों कारेचित में तेदिक वैस्ता बने रहेगी। प्रमचारियों की काम लेते शुमें आपको ध्यान रखना चाहिए कि जरासी लपरवाई नुक्सान दे आपके लिए रह सकता है। इसलितों जो भी जब भी उनसे आपको काम है तो उनसे अपने महरें पर सरीम रखकर ही उनसे बात करें। इनसे आपको उनसे शलाह भी ले पाएंगे और उनसे समद भी आपका बैत रहेगा। नुक्री में भी किसी टार्गेट को पूरा करने से आपका मन शमान और आपको तरकी मिलने की सभाना बन रही है। और इसके प्रांद दोस्तों ये शमी आपकी केरिर के लिए जिसे महोंगे आपको बता दें कि वायोशाय में सभी निरले श्वेंगी लें। दूसरों पर आपको अधिक बिश्वास में करना और सलाह लेना आपके लिए नुक्सान दायक भी रह सकता है। आपके कार्शमता पर पढ़ सकता है और ये शमी मीडिया वापिर फॉन द्वारा आपको कोई बड़ा ओडर भी मिलने की समान अब बन रही है। अगर आपकी लव लाइब के लिकर बात करें तो दोस्तों पती-पत्नी अपने अपने कार्य में वैस्त रहने की कारण एक दूसरे को उतना शमी नहीं दे पाएंगे। प्रदों दोस्तों एक दूसरे पर विश्वास और आपसे समाजे समन्नों को और अधिक मदूल बना कर रखेगा। तो दोस्तों इन पर आपको धियान देना चाहिए और अपने जीवन साथी बरेश में आपको विश्वास रखने की आवश्यक्ता होगी। और इसके प्रदोस्तों आपके जीवन साथी के लिश्वास रखने की आवश्यक्ता होगी। वैवार में कुमलता बनाकर रखें। यह आपके प्रेम जीवन के लिश्वास रहेंगे। और इसके प्राद दोस्तों आपके लिश्वास रखने की लिश्वास रखें। इसे दुस्तों पारिविर वातारन भी खुश्णमा बना रहेगा साथ आपसे संबंदों में मदरुताब बने रहेंगी तो इन पर भी ध्यान देए आपके लिए बैतरोंगे और इसको प्रांद दुस्तों अगर आपकी स्वास को लेकर बात करें तो दुस्तों स्वास यह में नकातों प्रसोतियों से आपको अपने श्वास समद्री सुरुक्षाओं के नेर्मों का पालन भी करना चाहिए यह आपके श्वास के लिए बैतरोंगे और इसके पांद दुस्तों यह स्वास के लिए बैतरोंगे तो इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखने के आउशक तोंगी